हेलो बच्चों, तो बच्चों हम लोगों ने real numbers में लास्ट क्लास में क्या देखा कि दो नंबरों को यूक्लिड डिवीजन लेमा से, यूक्लिड डिवीजन प्रमेय से कैसे उसका एच सी एफ निकाल सकते हैं। हमने यही देखा, दो कोई भी नंबर ले लिए थे हमने और उन दोनों नंबरों का यूक्लिड डिवीजन लेमा हमने सीखा। अब बच्चों इसके कुछ अर्थमेटिक रूल सीखेंगे जिसके दो पार्ट सीखने हैं हमें। बच्चों हमें इसके दो पार्ट सीखने हैं, वो पार्ट्स हैं एल सी एम और एंड एच सी एफ। बच्चों एल सी एम और एच सी एफ के बारे में हम लोगों ने डिटेल स्टडी कर ली थी कि आखिरकार एल सी एम क्या है, एच सी एफ क्या है, लेकिन मैं इसको जितनी बार भी पढ़ाऊंगा उतनी बार इसके बारे में डिटेलिंग दूंगा। ठीक है, मैंने आपको बताया था एल सी एम का मतलब जिसे हिंदी में लघुत्तम समावर्तक यानी लासा, और एच सी एफ का मतलब मैंने आपको बताया था महत्तम समावर्तक मतलब मासा। हाँ जी बच्चों, तो इसका मतलब क्या था, महत्तम समावर्तक मतलब क्या, वो बड़े से बड़ा नंबर जो उन सारे नंबरों को डिवाइड कर सके, और एल सी एम का मतलब क्या, वो छोटे छोटे फैक्टर नंबर जो भाई उनको एक एक करके फैक्टराइज कर सके, गुणनखंड कर सके। ठीक है, एक बड़े नंबर को छोटे से छोटे नंबर में फैक्टराइज करना। जैसे अगर मैं बात करूं कि भाई एल सी एम लेना है, आपको एल सी एम लेना है, मान लीजिए फोर्टीन है और आपके पास सिक्सटीन है, आपसे बोला गया कि इसका एल सी एम लीजिए, क्या लीजिए, एल सी एम। तो अब पहले आप ये चेक करो कि ये किस छोटे से छोटे नंबर से डिवाइड हो जाएगा। तो मुझे दिखाई दे रहा है कि भाई मैं टू से टू से ये छोटा से छोटा ऐसा नंबर है जिससे मैं इसको बड़े आराम से डिवाइड कर लूंगा, और टू पे फोर्टीन को डिवाइड करूंगा तो सेवन टाइम्स में, जबकि सिक्सटीन को करूंगा तो एट टाइम्स में। अब देखो सेवन तो बड़ा नंबर है, लेकिन मुझे दिखाई दे रहा है कि एट अभी भी टू से डिवाइड हो जाएगा, तो कितना आएगा यहाँ पे फोर, और फोर अभी भी टू से डिवाइड हो जाएगा, यानी जो छोटे छोटा नंबर है यूज करते चलो, टू टू से ही डिवाइड होगा। अब लास्ट में बचा सेवन, तो सेवन तो सेवन से ही डिवाइड होगा और किसी नंबर से डिवाइड नहीं हो सकता, तो ये बन गया आपका वन और वन, और तब तक डिवाइड करते रहो जब तक पूरा वन ना आ जाए। तो बच्चों अब उसने पूछा कि फोर्टीन का और सिक्सटीन का एल सी एम क्या है, ठीक है, एल सी एम क्या है। तो आपने ये जितने भी छोटे छोटे फैक्टर यहां पे यूज किए हैं, इन सबको आपस में जब आप मल्टीप्लाई कर देंगे, इन सबको जब आपस में आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो वही आपका क्या होगा बच्चों, एल सी एम होगा, लघुत्तम समावर्तक होगा। टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, ठीक है, और सिक्सटीन सेवन जा कितना होता है जल्दी बता दो, हाँ जी जल्दी बोलो, सिक्सटीन सेवन जा, हम्म टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन और सिक्सटीन सेवन जा मतलब सोलह सत्ते कितना होता है एक सौ बारह। बच्चों टेबल याद रखा करो, ठीक है, टेबल याद नहीं रखोगे तो बात नहीं बनेगी, ठीक है। अब आप ये देख रहे होंगे कि किस तरीके से हम लोगों ने ये सारा का सारा नंबर कैलकुलेट किया और हमने देखा कि बच्चों यहाँ पे एक सौ बारह आ गया। अब एक सौ बारह का मतलब क्या हुआ, ये एक ऐसा नंबर है जिसे हम चौदह से भी डिवाइड कर सकते हैं और हम सोलह से भी डिवाइड कर सकते हैं। अगर चौदह से डिवाइड करेंगे तो कितने पे जाएगा, एट टाइम्स में, जबकि सोलह से डिवाइड करेंगे तो कितने बारी में जाएगा, जल्दी बता दो कितनी बारी में जाएगा ये। सोलह से डिवाइड करेंगे तो सेवन टाइम्स में जाएगा। कितनी बारी में जाएगा, सेवन टाइम्स में। इसके लिए आपको टेबल याद होनी चाहिए। तो यही होता है हमारा बच्चों एल सी एम, यही क्या होता है हमारा एल सी एम। तो फटाफट नोट करो, फिर एच सी एफ बताता हूं। हाँ जी बच्चों, तो आपने नोट कर लिया होगा, तो आप सीख चुके हैं कि किस तरीके से एल सी एम निकाला जाता है। लेकिन अभी आप ये मत सोचिए कि मैं यहीं पे खत्म कर रहा हूं, अभी मैं इस एल सी एम के अंदर बहुत सारी चीजें करवाऊंगा आपको, ठीक है। अभी देखना बहुत सारे क्वेश्चन करवाए जाएंगे आपको, नए नए टाइप के क्वेश्चन भी करवाए जाएंगे। यूक्लिड डिवीजन लेमा पर भी मैं कुछ अलग अलग टाइप के क्वेश्चन करवाऊंगा। लेकिन बच्चों अभी मैं क्वेश्चन ना टाइप वाइज उठा रहा हूं, मतलब पहले इजी क्वेश्चंस को, इजी क्वेश्चंस का कलेक्शन बना रहा हूं मैं, और जैसे ही इजी क्वेश्चंस का कलेक्शन मेरा कंप्लीट हो जाएगा फिर मैं आपको टफ से टफ क्वेश्चन जो भी इस चैप्टर से रिलेटेड हैं वो सारे सारे धीरे धीरे कवर करूंगा। अच्छा, इसके अंदर कुछ खास वर्ड प्रॉब्लम्स भी हैं, मैं वो भी कवर करूंगा। तो ये चैप्टर हमें दिखने में लगता है छोटा सा, लेकिन इसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं जो हमें सीखनी है। तकरीबन इसमें मेरे को चार से पांच क्लास तो चाहिए ही चाहिए। जैसे आप देख रहे हो कि अभी अपनी कौन सी क्लास है, दूसरी क्लास है, तो तीन चार क्लास इसे बिल्कुल अच्छे से तबीयत से सीखेंगे, बेफिक्र रहो, ठीक है। तो अब मैं आपको जैसे बच्चों क्वेश्चन एक एक करके लेने जा रहा हूं। चलिए पहले एल सी एम सीख लेना, पहले एच सी एफ सीखिए आप। आप क्या सीखिए, एच सी एफ सीखिए, ठीक है बच्चों, एच सी एफ सीखेंगे। अब हम सीखेंगे बच्चों H C F. H C F H C F क्या होता है? मैंने बताया ना कि कोई भी दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर, दस नंबर उठा लो, ठीक है, और कोई से भी नंबर उठा लो, उनका एच सी एफ का मतलब होता है कि ऐसा एक नंबर जिससे वो पूरी तरीके से डिवाइड हो जाए। जैसे देखो एक एक नंबर लेते हैं, मैं अपनी तरफ से एक नंबर लेता हूं छत्तीस, एक नंबर लेता हूं बहत्तर, और एक नंबर मान लो मैंने ले लिया एक सौ आठ। मैंने ये तीन नंबर ले लिए भाई। अब इसमें आपसे पूछा गया कि बताओ इसका एच सी एफ क्या है। एच सी एफ मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, मतलब ऐसा कौन सा बड़े से बड़ा नंबर है जो इन तीनों को डिवाइड कर सकता है। कहने का मतलब क्या है, वो कौन से बड़ा से बड़ा नंबर है, कौन सा लार्जेस्ट नंबर है जो इन तीनों को डिवाइड कर सकता है, क्योंकि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का मतलब बड़े नंबर के बारे में बात कर रहे हैं। तो चलो पहले थर्टी सिक्स को करेंगे फैक्टराइज। थर्टी सिक्स का फैक्टराइज करो, दो अठारह, दो नौ, तीन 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 एक, इसका फैक्टर बन गया। अच्छा अब किसका करेंगे हम, सेवेंटी टू का। दो से करेंगे थर्टी सिक्स, दो से करेंगे क्या बनेगा भाई अठारह, दो से करेंगे नौ, तीन से करेंगे तीन, तीन से करेंगे एक, यहां तक फैक्टराइज हो गया। अच्छा now one zero eight, ठीक, फिर टू से करेंगे फाइव और ये फोर, पता है ना कैसे, टेन को फाइव बार में, एट को फोर टाइम्स में। फिर टू से करेंगे टू टू जा फोर, एक इसको दिया, टू सेवन जा फोर्टीन। उसके बाद थ्री से करेंगे नाइन टाइम्स में जाएगा, थ्री से करेंगे थ्री टाइम्स में जाएगा, थ्री से करेंगे वन टाइम में जाएगा, ठीक है। अच्छा अब करना क्या है, अब आप ये करो थर्टी सिक्स का आपने फैक्टर क्या बनाया मुझे बताओ, two into two into three into three. अच्छा सेवेंटी टू का फैक्टर क्या बनाया, two into two into two into three into three, ठीक है। वन जीरो एट का फैक्टर क्या बनाया, two into two into three into three into three, ये बनाया। अच्छा अब आप ये चेक करो कि किसका किसका पेयर बन रहा है, आप ये चेक करो कि किसका किसका पेयर बन रहा है इन तीनों में। पेयर का मतलब यहाँ पे ये नहीं है कि ये दो ही नंबर होने चाहिए, पेयर मतलब कि तीनों में तीनों में कौन कौन सी चीजें कॉमन आ रही हैं। तो देखो टू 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 कॉमन आई, एक बार कॉमन आ गया, फिर टू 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 कॉमन आ गया, ठीक। फिर अब क्या है भाई, अब देखना जरा, हाँ भाई two three two three common नहीं, थ्री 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 कॉमन, हाँ भाई थ्री थ्री इन दो में तो आ रहा है थ्री थ्री, लेकिन क्या इसमें आ रहा है नहीं, तो इसका मतलब कॉमन कौन कौन आया, टू आया, टू आया, थ्री आया। हमें क्या निकालना है, एच सी एफ। क्या निकालना है, एच सी एफ। तो बच्चों एच सी एफ मतलब हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, मासा, ठीक है, मासा। कैसे निकालेंगे भाई, ये कॉमन आया टू, इन तीनों का हिस्सा एक बार लिखो, फिर ये टू कॉमन आया, इन तीनों का हिस्सा एक बार लिखो, फिर ये थ्री कॉमन आया, इन तीनों का हिस्सा एक बार लिखो और मल्टीप्लाई कर दो, तो टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व। तो बच्चों ट्वेल्व वो हाईएस्ट नंबर है, ट्वेल्व वो हाईएस्ट नंबर है जो थर्टी सिक्स को, सेवेंटी टू को और वन जीरो एट को क्या कर सकता है, कंप्लीटली डिवाइड कर सकता है। ठीक है, तो इसी वजह से बोला गया इसे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर या महत्तम समावर्तक, मतलब बड़े से बड़ा नंबर जो इन नंबरों को आपस में क्या कर सकता है, कंप्लीटली डिवाइड कर सकता है। तो वो कौन सा नंबर निकला, बारह। तो इस तरीके से भाई हम एच सी एफ निकालते हैं। ठीक है, और जो हमारा एल सी एम था मैंने वो पीछे आपको दिखाया। तो जल्दी से इसको नोट कीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, फटाफट इसे बच्चों नोट करो। चलिए बच्चों, तो अब एक नए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, और ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी कह सकते हो, किस चीज से रिलेटेड, कि आपको एक टॉपिक समझ में आ जाएगा कि हाँ जी इस टाइप के क्वेश्चंस भी पेपर में आते हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए मैंने आपको एक क्वेश्चन लिखवाया, क्वेश्चन है आपके सामने एक सौ चौवालीस, एक सौ अस्सी और एक सौ बानवे। एक सौ चौवालीस, एक सौ अस्सी और एक सौ बानवे, बच्चों ये तीन नंबर है। ठीक है, और पता है इसने बोला क्या आपसे, इसने आपसे बोला है कि भाई इसमें मुझे आप एच सी एफ और एल सी एम प्राइम फैक्टराइजेशन से निकाल के दिखाओ, हिंदी में लासा और मासा, भाई अभाज्य गुणनखंड से करके दिखाओ। ठीक है, किससे करके दिखाओ, अभाज्य गुणनखंड से। ठीक है बच्चों, तो अभाज्य गुणनखंड का मतलब क्या हुआ, जो अब तक हम करते आ रहे थे फैक्टराइज्ड। ठीक है, और उसके बाद आपसे क्या बात की गई है कि एल सी एम और एच सी एफ दोनों निकालो, लासा और मासा दोनों निकालो। तो चलिए एल सी एम निकालते हैं। पहले हम क्या निकालने जा रहे हैं बच्चों, एल सी एम। क्या निकालने जा रहे हैं, एल सी एम। ठीक है, चलिए तो एल सी एम कैसे निकालते हैं, हर बच्चे को पता है। एक सौ चौवालीस, एक सौ अस्सी, एक सौ बानवे, यही है। ठीक है, अच्छा मुझे पता है प्राइम फैक्टर में छोटे से छोटा नंबर यूज करते हैं। भाई देखो टू यूज किया कर रहा हूं मैं, तो भाई देखो टू से यूज करूंगा तो ये सेवेंटी टू पे जाएगा। कैसे, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर, हाँ भाई टू नाइन जा एट्टी जीरो, टू नाइन जा एटीन और एक दिए से नाइन्टी सिक्स। अभी भी मैं देख रहा हूँ टू से जा रहा है, चलिए ठीक है जी टू से करेंगे। हाँ जी कितना होगा, टू और ये टू थ्री जा सिक्स और इसमें थर्टी सिक्स, फिर इसका फोर जा और फोर्टी फाइव, इसका करेंगे फोर और एट जा सिक्सटीन, ये आ गया। हाँ भाई अभी भी टू से जा रहा है कोई ना कोई, चलो भाई ठीक है टू से करते हैं। ये जाएगा एटीन पे, ये फोर्टी फाइव का फोर्टी फाइव रहेगा, ये जाएगा ट्वेंटी फोर पे। ठीक है जी, अभी भी टू से कोई ना कोई जा रहा है, ये नाइन पे, ये फोर्टी फाइव का फोर्टी फाइव रहेगा, ये ट्वेल्व पे, अभी भी टू से जा रहा है।
हाँ जी, नाइन तो जाएगा नहीं, छोड़ दो, फोर्टी फाइव भी नहीं, हाँ जी ये जाएगा, हाँ जी कैंसिल आउट हो रहा है, मतलब डिवाइड हो रहा है सिक्स पे। हाँ जी अभी भी टू से हो रहा है फैक्टराइज्ड, तो ये फैक्टर नहीं होगा, ये भी फैक्टराइज नहीं होगा, ये होगा थ्री से। हाँ जी अब कोई टू से हो रहा है नहीं, अब जो हो रहे हैं किससे हो रहे हैं, थ्री से, तो अब थ्री से करेंगे। ये थ्री टाइम्स में, ये फिफ्टीन टाइम्स में, ये वन टाइम में, ठीक है। अब भी किससे हो रहा है, थ्री से फैक्टर हो रहा है, वन टाइम में, फाइव टाइम्स में, वन से। अब किससे फैक्टराइज हो रहा है, फाइव से, तो फाइव से कर दो, फाइव से कर दो, ये तो वन था ही, ये भी वन, ये भी वन। तो बच्चों एल सी एम निकालना है, तो आपको अच्छे से पता है, मैंने बताया था ना लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, तो भाई कम से छोटे से छोटे नंबर का मल्टीपल, तो छोटे छोटे नंबर का मल्टीपल, तो छोटे छोटे नंबर कौन कौन से हैं, टू टू, कितनी बार है टू, एक दो तीन चार पांच छह, तीन तीन छह बार है। देखो जी छह बार मैंने टू लिख दिया। फिर है थ्री थ्री, थ्री थ्री कितनी बार है, दो बार है, और उसके बाद कौन है, फाइव, ठीक है। मल्टीपल करो, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौसठ, तीन तिया नौ गुने पांच, ठीक है। हाँ जी ये कितना होगा, नौ चौक छत्तीस का छह रह गया, तीन नौ छह चौवन और तीन सत्तावन गुने में पांच, पांच से मल्टीप्लाई कर दो, ती, पांच एक तीस का जीरो रह गया, तीन पैंतीस तीन अड़तीस का आठ रह गया, तीन पच्चीस और तीन अट्ठाईस आंसर। तो आंसर कितना आया, टू एट एट जीरो। तो बच्चों ये कौन है, ये है हमारा इन तीनों नंबरों का एल सी एम, इन तीनों नंबरों का क्या है ये एल सी एम। तो बच्चों इस तरीके से क्या निकालते हैं हम, एल सी एम निकालते हैं। तो हमारे पास क्वेश्चन का पहला पार्ट था एल सी एम निकालो, तो इन तीनों नंबरों का हमने क्या निकाल दिया, एल सी एम निकाल दिया। समझ में आ गई बात? एक मिनट का टाइम दे रहा हूं, जल्दी से उतार लो, फिर एच सी एफ कराऊंगा, जल्दी करो, फिर एच सी एफ कराने वाला हूं मैं। तो बच्चों अब हम लोग इसमें एच सी एफ निकालना सीखेंगे, ठीक है। ये नोट कर लिया होगा आपने। चलिए अब हम लोग एच सी एफ निकालना सीखेंगे। कौन कौन से नंबर थे बच्चों हमारे पास? हमारे पास नंबर था एक सौ चौवालीस, एक सौ अस्सी और एक सौ बानवे, ठीक है, यही नंबर था, यही नंबर था ना। अच्छा अब क्या करना बच्चों, हमें इसका एच सी एफ निकालना। तो मैंने एच सी एफ निकालने का मतलब क्या बताया था कि इसका फैक्टर निकालो। तो कैसे निकालेंगे फैक्टर? एक सौ चौवालीस को पहले अलग से करो, एक सौ चौवालीस का पहले फैक्टराइज्ड करो बच्चों। कैसे करेंगे? टू से करेंगे बहत्तर, टू से करेंगे छत्तीस, टू से करेंगे अठारह, टू से करेंगे नाइन, थ्री से करेंगे थ्री और थ्री से करेंगे वन। इसके बाद किसका फैक्टर करेंगे हम? एक सौ अस्सी का।
टू से करेंगे नाइन्टी, टू से करेंगे फोर्टी फाइव, थ्री से करेंगे फिफ्टीन, थ्री से करेंगे फाइव, फाइव से करेंगे वन। अब किसका है? वन नाइन्टी टू का। टू से करेंगे नाइन और सिक्स, टू से करेंगे फोर और एट, टू से करेंगे टू और फोर, टू से करेंगे वन और टू, टू से करेंगे सिक्स, टू से करेंगे थ्री और थ्री से करेंगे वन। तो इस तरीके से बच्चों हमारे पास इनके फैक्टर प्राइम फैक्टराइजेशन आ गया है। ठीक है। अच्छा, अब बात आती है एच सी एफ निकालने की। तो वन फोर्टी फोर के क्या क्या फैक्टर बने? Two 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 three three, यही बने ना फैक्टर। अच्छा, वन एट्टी के क्या क्या फैक्टर बने? Two two three three five. One ninety two के क्या क्या फैक्टर बने? हाँ जी, तो तीन और तीन छह बार तो टू आया, two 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 और एक बार क्या आया? थ्री। अब बच्चों हमें ऐसे पेयर बनाने हैं जो तीनों के अंदर कॉमन है। हमें ऐसे पेयर बनाने हैं जो तीनों के अंदर क्या है? कॉमन है। तो कैसे पता लगेगा? ये देखो, हाँ जी, ये तीनों, ये तीनों, भाई ये कॉमन नहीं है, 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 लेकिन एक चीज कॉमन दिखाई दे रही है मुझे, क्या? थ्री कॉमन दिखाई दे रहा है। कहां से? ये देखो, ये देखो, ये देखो, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? तीनों में कॉमन दिख रहा है कि नहीं? बिल्कुल दिख रहा है। क्यों? जरूरी नहीं है कि बिल्कुल एकदम ऐसे सीधे में होने चाहिए। मैंने क्या बोला? ऐसे नंबर जो तीनों में कॉमन है, ऐसे नंबर जो तीनों में कॉमन है। तो देखो ये वाला थ्री, ये वाला थ्री और ये वाला थ्री तीनों के अंदर आ रहा है, तो हमने कॉमन ले लिया। अब जरूरी नहीं है कि आप इसी थ्री को लो, इसको भी ले सकते हो, जरूरी नहीं है इसको लो, इसको भी ले सकते हो, बस तीनों में कॉमन जरूर आना चाहिए। अगर तीनों में कॉमन है तो हमारा काम बन गया, बात खत्म। तो क्या निकालना है हमें? एच सी एफ। तो निकालो जी एच सी एफ। क्या निकला एच सी एफ? इसका एक बार टू, इसका एक बार टू और इसका एक बार थ्री, तो आंसर आया टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व। तो यानी अब की बार फिर से ट्वेल्व क्या आया भाई, इसका एच सी एफ आया। मतलब हम ट्वेल्व से इन तीनों नंबरों को क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, फैक्टराइज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि हर बच्चे को इस टाइप के क्वेश्चंस समझ में आ गए होंगे। ठीक है, जल्दी से नोट कीजिए, जल्दी से नोट कीजिए, फिर आपको करने के लिए भी काफी सारे क्वेश्चन देता हूं।
तो प्यारे बच्चों, हम लोगों ने एच सी एफ और एल सी एम निकालना सीखा। अब बच्चों मैं आपको एच सी एफ ट्री, जिसे हम लोग कहते हैं फैक्टराइजेशन ट्री, वो सिखाऊंगा। तो एच सी एफ के अंदर प्राइम फैक्टराइजेशन ट्री, ठीक है, अभाज्य अभाज्य गुणनखंड का पेड़, ठीक है भाई, अभाज्य गुणनखंड का पेड़, प्राइम फैक्टराइजेशन ट्री, ये कैसे करते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने एक नंबर ले लिया एक सौ चालीस, एक अभी छोटा नंबर ले रहा हूं, अभी दो चार क्वेश्चन करवाऊंगा, बड़े बड़े क्वेश्चन भी करवाऊंगा उसमें। मान लीजिए मैंने नंबर ले लिया एक सौ चालीस और आपसे बोला गया कि भाई ट्री बनाइए। आपसे क्या बोला गया कि आप इसका ट्री बनाइए, वो भी कौन सा ट्री, प्राइम फैक्टराइजेशन ट्री, मतलब क्या, अभाज्य गुणनखंड का पेड़ बनाइए। ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं, हम बना देंगे। तो बच्चों याद रखना, प्राइम फैक्टराइजेशन का जो पेड़ बनता है उससे आप एल सी एम एच सी एफ जो निकालना चाहो निकाल सकते हो, ठीक है। वो वो डिपेंड करता है कि वो पूछ क्या रहा है। जैसे अभी ये है एक सौ चालीस, तो इसका अभी अकेला नंबर है ना ये, तो सिर्फ ट्री पूछेगा आपसे। क्या पूछेगा, ट्री पूछेगा। क्या होगा ट्री, देखो कैसे करना है। हमेशा ट्री बनाते कैसे हैं पहले आपको ये बता दूं। आप हमेशा एक सौ चालीस का क्या कर दो, पहले प्राइम फैक्टराइजेशन कर दो, two seventy, two thirty five, five seven seven one, आपने फैक्टर बना दिया। अब आपको क्या करना है, ट्री बनाना है। आपको क्या बनाना है, ट्री बनाना है, पेड़ बनाना है। अच्छा, तो पेड़ बनाएंगे कैसे आप भाई, पहला नंबर क्या था एक सौ चालीस, इसको ऐसे करेंगे एक सौ चालीस, ठीक है। अब क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना, इसमें हमेशा दो पार्ट निकालते चलो। कितने पार्ट निकालते चलो, दो पार्ट। हाँ भाई, पहला जो आप प्राइम फैक्टर वाला पार्ट है वो यहां पे रखेंगे, और जो प्राइम फैक्टर होने के बाद जो बच रहा है उसे यहां पे रखेंगे। मेरी बात को ध्यान से सुनना, मैंने क्या कहा कि भाई जब आप प्राइम फैक्टर करेंगे तो प्राइम फैक्टर करने के बाद प्राइम फैक्टर करने के बाद जो बचेगा उसे यहां, और जिस नंबर से आपने फैक्टर किया उसे यहां। जैसे भाई किससे किया है आपने प्राइम फैक्टर, टू से, तो टू को डालेंगे यहां पे, टू को डालेंगे यहां पे, ठीक है। अच्छा, प्राइम फैक्टर करने के बाद सेवेंटी बच गया, जो बच गया उसको कहां डालेंगे, यहां पे, ठीक है। अच्छा, अब ये बताओ, अब आप लोगों ने प्राइम फैक्टर किसका किया, अब आप लोगों ने किया सेवेंटी का। किसका किया, सेवेंटी का। तो सेवेंटी के भी दो टुकड़े करोगे, सेवेंटी के भी दो टुकड़े करोगे। और मैंने क्या बताया, जिससे फैक्टर कर रहे हैं वो नंबर यहां, और जो बच गया वो यहां। हाँ जी, किससे फैक्टर किया आपने सेवेंटी का, टू से, उसे लिखेंगे यहां।
सेवेंटी से फैक्टर, सेवेंटी का फैक्टर करने के बाद बचा क्या, थर्टी फाइव, उसको लिखेंगे यहां, ठीक है। अच्छा, अब आपने फैक्टर किसका किया, थर्टी फाइव का, तो इसके भी दो हिस्से बना लो, ठीक है। जिससे फैक्टर कर रहे हो वो यहां, जो बच गया वो यहां, ठीक है। अच्छा, किससे फैक्टर किया आपने थर्टी फाइव का, फाइव से, जिससे किया वो यहां और जो बच गया वो यहां, ठीक है जी। अब आपने सेवन का भी, अब अब आपने किसका फैक्टराइजेशन किया, सेवन का, तो भाई सेवन के भी दो फैक्टर बना दो, ठीक है, जिससे किया वो यहां, जो बच गया वो यहां, ठीक है। अच्छा हाँ जी, तो क्या करेंगे, हाँ जी, किससे किया आपने फैक्टर, सेवन से, ये रहा, बच क्या गया वन। तो बच्चों ये ट्री तब तक चलती रहेगी जब तक यहां पर आके क्या ना बच जाए, वन ना बच जाए। और जैसे ही बच्चों यहां पे वन बनेगा, बस आपकी ट्री क्या हो चुकी होगी, कंप्लीट हो चुकी होगी। आपकी ट्री क्या हो चुकी होगी, कंप्लीट हो चुकी होगी। क्या कोई भी दिक्कत किसी बच्चे को? फटाफट ये ट्री उतारो, फिर मैं आप लोगों को इसके अंदर एक बात बताता हूं, जल्दी नोट करो, जल्दी नोट करो। उम्मीद करता हूं नोट कर लिया होगा आपने, समझ में आ गई ना बात। पहले ऐसे फैक्टर करके देख लो, फिर इस तरीके से टेबल। अभी देखना एक और कराता हूं, फिर मैं बताऊंगा कि और किस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं इसमें, ठीक है। एक नंबर में कभी कभी क्वेश्चन आता है, दो नंबर में भी आता है, तो मैं बता देता हूं, ठीक है। चलिए अब देखो एक नंबर और लेते हैं हम, ठीक है। नंबर थोड़ा सा बड़ा लूंगा मैं अब की बार, अब की बार नंबर थोड़ा सा मैं भाई बड़ा नंबर लूंगा, ठीक है। मान लो मैंने नंबर ले लिया, मैंने अब की बार नंबर लिया बच्चों थ्री एट टू फाइव, तीन हजार आठ सौ पच्चीस। नंबर मैंने थोड़ा सा क्या ले लिया, बड़ा। अब इसको हमसे क्या बोला गया, फैक्टर बनाओ, सॉरी ट्री बनाओ। क्या बनाओ, प्राइम फैक्टराइजेशन ट्री बनाओ, अभाज्य गुणनखंड का पेड़ बनाओ, ठीक है जी, बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। मैंने आपको क्या बताया, पेड़ बनाने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पहले इसका रफ में कहीं पे भी रफ वर्क कर लेना है, और वो रफ वर्क क्या करना है, इसका फैक्टर करके देख लो। ये याद रखना, ये काम जो कर रहे हो ना आप, ये रफ में करना है आपको। ध्यान से देख लो फिर से कि इस काम को आपको क्या करना है, रफ में, ये आपका ओरिजिनल काम है, ठीक है, क्योंकि आपको पेड़ बनाना है। तो चलिए थ्री से करके देखते हैं, पहले चेक करते हैं, टू से तो होगा नहीं, साफ पता चल रहा है। थ्री से करके देखते हैं, वन टू सेवन, हाँ जा रहा भाई थ्री से, थ्री से करके दे, वन, फिर ये टू टाइम्स में टू इसको दिया, सेवन टाइम्स में एक इसको दिया, पांच, हाँ जी, फिर चला जाएगा थ्री से, फोर टाइम्स में, टू टाइम्स में, फाइव टाइम्स में, फिर चला जाएगा, नहीं अब की बार नहीं जाएगा, अब की बार नहीं जाएगा, अब फाइव से जाएगा, फाइव एट जा, ठीक है, फाइव एट जा और फाइव फाइव जा, फिर जाएगा फाइव से, फाइव वन जा, फाइव सेवन, और ये अब तो सेवनटीन तो सेवनटीन से ही जाता है, ठीक है। तो देखो नंबर बड़ा है लेकिन फैक्टर छोटे हुए, ठीक है। ट्री बनाओ भाई, ट्री बनाओ, ट्री बनाओ। हम्म तो ट्री कैसे बनेगा आपको पता ही है। नंबर क्या है, थ्री एट टू फाइव, ठीक है। इसके दो फैक्टर बनाएंगे हम पहले। कितने फैक्टर बनाएंगे? दो फैक्टर। यहां पे कौन सा नंबर लिखेंगे जिससे फैक्टर करते हैं, यहां पे कौन सा नंबर लिखेंगे जो नंबर बच गया। हाँ जी, तो भाई यहां पे हमने फैक्टर किससे किया, थ्री से, तो यहां हम क्या लिखेंगे, थ्री। अच्छा, फैक्टर करने के बाद बचा क्या, वन टू सेवन फाइव, यही बचा। अच्छा, अब ट्री का अगला हिस्सा क्या भाई, जो बच गया उसका फैक्टर करेंगे, जो बच गया उसका फैक्टर करेंगे। यहां क्या लिखेंगे जिससे फैक्टर किया, यहां क्या लिखेंगे जो फैक्टर करके बचा। हाँ भाई, फैक्टर किससे किया, थ्री से, तो यहां पे लिखेंगे थ्री। फैक्टर करके बचा क्या, फोर टू फाइव, तो यहां क्या लिखेंगे, फोर टू फाइव, ठीक है जी। अच्छा, अब क्या, जो बच गया उसका फैक्टर करेंगे, ठीक है। जो बच गया यानी जो जिससे फैक्टर किया वो यहां, जो बच गया वो यहां। हाँ जी, फैक्टर किससे किया है, फाइव से। किससे किया है, फाइव से। बचा क्या, एट्टी फाइव, वो यहां लिख देंगे, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या है, उसके बाद क्या है, फैक्टर करो, फैक्टर करो, जिससे किया वो यहां, जो बच गया वो यहां, ठीक है। हाँ जी, किससे किया है, फाइव से, बचा क्या, सेवनटीन, बचा क्या, सेवनटीन। अब थोड़ा ऊपर कर रहा हूं मैं, यहां पे कर रहा हूं, ठीक है, यहां पे कर रहा हूं, समझ लेना इसी के नीचे है वो, ठीक है। हाँ भाई, सेवनटीन है, सेवनटीन का भी फैक्टर करेंगे तो सेवनटीन का फैक्टर क्या बना, सेवनटीन और वन, ठीक है। तो किससे किया है, सेवनटीन से किया है, वो यहां बचा क्या, वन। तो बच्चों मैंने क्या बताया, तब तक फैक्टर करते रहो जब तक क्या ना आ जाए, वन ना आ जाए। तो देख लो भाई, वन आ गया, इसका मतलब हमारा ये क्या बन गया, फैक्टराइजेशन ट्री बन गया। इसका मतलब क्या बन गया हमारा ये, फैक्टराइजेशन ट्री। तो बच्चों इस तरीके से फैक्टराइजेशन ट्री बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है, फैक्टराइजेशन ट्री बनाया जाता है। और मैं अभी जब अभी क्लास खत्म करूंगा तो ऐसे काफी सारे क्वेश्चंस मैं आपको करने के लिए दूंगा बच्चों, तो आपको कोई भी दिक्कत अगर हो तो मुझे बताना, ठीक है। देखो प्राइम फैक्टर बच्चों आपको करना आना चाहिए। क्यों आना चाहिए? क्योंकि प्राइम फैक्टर करने से आपको फोर्थ चैप्टर में भी मदद मिलेगी, सेकंड चैप्टर में मदद मिलेगी, और ये तो चैप्टर है ही इस चीज का। तो बच्चों इसीलिए आपको ये क्या सिखाया गया है, प्राइम फैक्टराइजेशन सिखाया गया है, ठीक है। तो आपको एच सी एफ सिखाया, एल सी एम सिखाया, और प्राइम फैक्टराइजेशन ट्री, अभाज्य गुणनखंड का पेड़ कैसे बनाया जाता है, ये सब सिखाया, ठीक है। जल्दी से नोट करो, आज का एक लास्ट टॉपिक और सिखा रहा हूं, फिर ये आपके तीन टॉपिक खत्म हो जाएंगे। नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक से शुरू करूंगा, ठीक है। नोट कर लो इसे, जल्दी नोट कर लो। और एक बात ध्यान रखना, ट्री बनाते समय ये काम आपको रफ में करना है, ठीक है।
चलो कर लिया होगा नोट। अब एलसीएम एचसीएफ के अंदर ही एक रूल सीख लो। एलसीएम एचसीएफ के अंदर ही एक रूल सिखा रहा हूं मैं आपको। क्या रूल सिखा रहा हूं देखो जरा। एक बात याद रखना, एक रूल होता है कि एलसीएम मल्टीप्लाई में एचसीएफ बराबर होता है ए इंटू बी। अब ये ए इंटू बी क्या है? कोई भी दो नंबर का मल्टीपल उसके एलसीएम और एचसीएफ के मल्टीपल के बराबर होता है। क्या मतलब? कोई भी दो नंबर का मल्टीपल, किसी भी दो नंबर का मल्टीपल उसके एलसीएम और एचसीएफ के बराबर होता है। चाहे तो देखो मैं आपको करवा सकता हूं ये बड़े आराम से। कैसे? मान लो आपके पास एक नंबर है छह और दूसरा नंबर है बारह, ये आपका ए है, ये आपका बी है, ठीक है जी। ये दो नंबर ले लिए मैंने, ये मैं प्रूफ करके दिखा रहा हूं आपको। आप लोग बोलोगे कैसे भाई, ऐसा कैसे हो सकता है, तो मैं आपको प्रूफ करके दिखा रहा हूं। आपने मान लीजिए नंबर ले लिया, एक ले लिया सिक्स और एक नंबर क्या ले लिया आपने ट्वेल्व। बच्चों अगर मैं सिक्स का और ट्वेल्व का एलसीएम निकालूं तो आपको पता है अच्छे से कि एलसीएम क्या आएगा, जल्दी बता दो भाई, जल्दी बोलो, इसका एलसीएम क्या आएगा? भाई इसका एलसीएम ट्वेल्व ही आएगा। कैसे? चाहे तो चेक करके देखो, एलसीएम चेक करके देखो। सिक्स और ट्वेल्व का एलसीएम टू से करेंगे थ्री सिक्स, टू से करेंगे थ्री थ्री, फिर थ्री से करेंगे वन वन, तो देखो मल्टीप्लाई करके टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो एलसीएम कितना आ गया ट्वेल्व। अब निकालते हैं एचसीएफ। तो एचसीएफ मतलब जो इन दोनों को डिवाइड कर सकता है, इन दोनों को डिवाइड कर सकता है, तो इन दोनों को डिवाइड कर कौन सकता है? सिक्स कर सकता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर ना, हाईएस्ट नंबर। सिक्स खुद को भी डिवाइड कर सकता है और सिक्स ट्वेल्व को भी डिवाइड कर सकता है। तो यहां पर एचसीएफ कितना आ गया इसका सिक्स। नहीं यकीन होता है तो देखो निकाल के दिखाता हूं, निकाल के दिखाता हूं भाई, two three three one, two six two three three one, लगाओ जी, two into three two into two into three, ये कॉमन ये कॉमन, तो टू इंटू थ्री कितना आया सिक्स। देखो आ गया एचसीएफ भी सिक्स, एचसीएफ भी कितना आ गया सिक्स। अब देखो अब नंबर पुट करते हैं। हाँ जी, एलसीएम कितना निकला था बारह, एचसीएफ कितना निकला छह, ए कितना था आपके पास छह, बी कितना था आपके पास बारह। देखो मल्टीप्लाई कर दो, आया कि नहीं आया बराबर। तो हमेशा ध्यान रखना बच्चों कि ये याद रखना कि दो नंबरों का मल्टीपल, दो नंबरों का मल्टीपल हमेशा उसके एलसीएम और एचसीएफ के मल्टीपल के क्या होता है, बराबर होता है। ये रूल बिल्कुल याद कर लो अच्छे से। अब इससे रिलेटेड मैं आपको क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है। तो फटाफट इसे नोट करो, फिर मैं आपको करवाता हूं कि आखिरकार L C M into H C F is equal to A into B कैसे, कैसे इस पे किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। जल्दी नोट कर लो।
ठीक है, चलिए जैसे मैं एक क्वेश्चन लेता हूं, ठीक है, ये मिटा रहा हूं बच्चों में, ठीक है। हम्म बच्चों पहले तो मैं आपको होमवर्क दे दूं, पहले तो मैं आपको होमवर्क दे दूं। सबसे पहले बात वन पॉइंट टू का बच्चों, वन पॉइंट टू का question number first, question number second और क्वेश्चन नंबर थर्ड, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड, ये तीनों मेरे को करके दिखाओगे आप, ठीक है, ये तीनों मेरे को करके दिखाओगे, ठीक है जी। पहले क्वेश्चन में बोला है प्राइम फैक्टर निकालने के लिए, दूसरे क्वेश्चन में बोला है आपको एल सी एम और एच सी एफ फाइंड करने के लिए, और तीसरे में बोला है आपको एल सी एम एच सी एफ निकालने के लिए, ती, तीसरे में भी यही। हाँ, क्वेश्चन नंबर फोर कराता हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर इसी से रिलेटेड है। क्या दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर फोर? कह रहा है H C F of three zero six और सिक्स फाइव सेवन वो है नाइन, ठीक है। तो कह रहा है एल सी एम बताओ इसका, एल सी एम बताओ इसका। क्वेश्चन देखो कितना प्यारा क्वेश्चन है कि बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए इन्होंने पूरी प्लानिंग कर रखी है कि हाँ जी बच्चों को हमें दुखी करना है, लेकिन हम भाई हम इस तरह के बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं जो दुखी नहीं होंगे, वो उल्टा टीचर को इंप्रेस कर देंगे अपने भाई सूझबूझ से। तो जरा देखिए कैसे। उसने बोला एच सी एफ नौ है, किसका? इन दो नंबरों का। तो बताइए एल सी एम क्या है इन दो नंबरों का। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो ए होगा वो जरूर तीन सौ छह होगा, सही बात है, और जो बी होगा वो जरूर क्या होगा सिक्स फाइव सेवन, क्योंकि ये दोनों हैं कौन, दोनों नंबर हैं। तो इस वाले को ए ले लो, इस वाले को बी ले लो, और दिया हुआ क्या है आपको भाई एच सी एफ, कितना दिया हुआ है एच सी एफ? नौ, और निकालने के लिए क्या बोला है आपको एल सी एम। तो क्या हमारे पास फॉर्मूला है? क्या है formula? L C M into H C F is equal to A into B. बात खत्म। L C M into H C F is equal to A into B. L C M हमें निकालना है, एच सी एफ हमें नाइन दे रखा है, ए हमारे पास थ्री जीरो सिक्स है और बी हमारे पास सिक्स फाइव सेवन है। बच्चों नाइन यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके क्या करेगा जल्दी बोलो, क्या करेगा? डिवाइड। तो नाइन से डिवाइड कर दो, नाइन से काटो, हाँ जी एल सी एम नाइन से काटो, नाइन से इसको काटेंगे, नौ सत्ते तिरसठ और नौ तिया सत्ताईस, तो आ गया कितना? Three zero six into seventy three, ठीक है जी, इंटू सेवेंटी थ्री। अब एल सी एम निकालना है तो मल्टीप्लाई कर दो। हाँ जी जल्दी बताओ, तिहत्तर छिक्के कितने होते हैं? चार सौ बीस और अठारह, चार सौ अड़तीस है ना, चार सौ अड़तीस का आठ, तो ये रह गया इतना। ये होमवर्क था, नोट कर लेना, फिर से लिख देता हूँ, वन पॉइंट टू का पहला, दूसरा, तीसरा, ठीक है। तो बच कितने गए भाई हमारे पास, कितने बच गए? फोर्टी थ्री। फिर तिहत्तर को जीरो से करेंगे जीरो, फोर्टी थ्री का थ्री रह कितना गया? फोर, ठीक है। अब तिहत्तर तिया, तो तिहत्तर तिया कितना होता है बच्चों? दो सौ उन्नीस, ठीक है, कितना होता है तिहत्तर तिया कितना होता है? दो सौ उन्नीस। दो सौ उन्नीस और चार कितने होते हैं? दो सौ तेईस, ठीक है, तो दो सौ तेईस ये आपका आंसर है। ऐसे करते हैं, ठीक है। तिहत्तर तिया कितना होता है? दो सौ उन्नीस, और भाई चार हमने ऐड कर दिया दो सौ तेईस, तो ये हमारा क्या आ गया बच्चों? एल सी एम आ गया। क्या आ गया ये? L C M. ऐसे ही अभी दो चार क्वेश्चन और कराता हूं, फटाफट नोट करो इसे। मतलब आपको क्या करना है, ये चार चीजें हैं ना, इन चारों में से कोई एक चीज आपको नहीं दी गई होगी, तीन चीजें दी गई होंगी और आपको निकालना है, बस सिंपल। नोट कीजिए, नोट कीजिए, मैं जब तक क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, मैं जब तक क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेता हूँ आप लोगों के लिए। हम्म बच्चों एक क्वेश्चन ये है, ये मिटाता हूं मैं, ठीक है, एक क्वेश्चन दे रहा हूं मैं आपको करने के लिए, ठीक है। एक मिनट का टाइम दिया जाएगा आपको, इस एक मिनट में आपको ये क्वेश्चन करके दिखाना है, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आपने ये नोट कर लिया होगा, ठीक है। देखो क्वेश्चन क्या है, मैं करवाता हूं।
क्वेश्चन देखिए बच्चों, कहाँ चला गया, ये रहा। हाँ जी बच्चों, एच सी एफ दे रखा है आपको छब्बीस और एक सौ उनहत्तर का, कितना थर्टीन, और कह रहा है एल सी एम बताओ, एल सी एम बताओ छब्बीस और एक सौ उनहत्तर का एल सी एम बताओ। चलिए, तो मुझे नहीं लगता कोई टफ क्वेश्चन है ये, फिर से वही वाली बात, ठीक है। देखिए मैंने क्या बताया था, ये दो नंबर है ना, तो भाई इन दो नंबरों का एच सी एफ ये है, तो इन दो नंबरों का एल सी एम क्या होगा? तो जरूर भाई ए कौन रहा होगा छब्बीस, जरूर बी कौन रहा होगा एक सौ उनहत्तर। एच सी एफ आपको पहले से ही दिया हुआ है, कितना थर्टीन, निकालना क्या है एल सी एम, ठीक है। फॉर्मूला क्या है आपके पास, एल सी एम मल्टीप्लाई में एच सी एफ बराबर ए इंटू बी। हाँ जी, एल सी एम हमें निकालना है, ठीक है जी। एच सी एफ कितना दिया हुआ है तेरह, ए कितना है छब्बीस, बी कितना है एक सौ उनहत्तर। तो एल सी एम छब्बीस गुना एक सौ उनहत्तर, ये मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड करेगा, काट दो जी, थर्टीन टू जा twenty six, two into one sixty nine. तो बच्चों एल सी एम कितना आ गया आपका, बच्चों एक सौ उनहत्तर को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, एक सौ सत्तर दूनी तीन सौ चालीस, दो माइनस करेंगे तीन सौ अड़तीस। आंसर कितना आया तीन सौ अड़तीस। तो देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है कि नहीं सिंपल। तो इस तरीके से करना होता है। तो इस तरीके के आसान आसान क्वेश्चन इस टॉपिक से बनते हैं, ठीक है। आपको फिर से बताया मैंने कैसे टॉपिक बनते हैं कि बच्चों कोई भी दो नंबर दिए होंगे, या तो एल सी एम दिया होगा या तो एच सी एफ दिया होगा, ठीक है। अगर एल सी एम दिया होता तो एच सी एफ निकल जाएगा, एच सी एफ दिया होगा तो एल सी एम निकल जाएगा, ठीक है। और ऐसे क्वेश्चन आएंगे आपके सामने और ये करना है। तो इस तरीके से बच्चों आपकी आज की क्लास, ये आप नोट कर लीजिए, आज की क्लास मैं यहीं खत्म कर रहा हूं। होमवर्क मैं दे चुका हूं वन पॉइंट टू का first question, second question, third question. अभी और भी क्वेश्चंस दूंगा मैं आपको, लेकिन बच्चों थोड़ा सा वेट करिए। क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि अभी मैं उस लेवल तक नहीं पहुंचा हूं जहां पे मैं आपको बहुत सारा होमवर्क दे सकता हूं, ठीक है। धीरे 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 मैं उस लेवल तक पहुंचने लगूंगा और फिर इस चैप्टर से रिलेटेड आपको काफी सारा होमवर्क मैं देना शुरू कर दूंगा। जब तक आप लोग बच्चों ये सारा का सारा टॉपिक रिवाइज करते रहिए और जो पीछे मैंने चैप्टर करवाए हैं वो भी रिवाइज करते रहिए। फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, ठीक है, और एक नए टॉपिक की तरफ आगे बढ़ेंगे जिसे हम लोग भाई इर्रेशनल नंबर के लिए काम करना शुरू करेंगे। तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं। नमस्ते।